हेलो दोस्तो रादे रादे कैसे हैं आप लोग आचा है आप लोग स्वस्त होंगे और बहुत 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 अच्छे होंगे और इस स्वर आप सभी लोगों को हमेशा स्वस्त रखे मस्त रखे आप लोग अपने जीवन में यूही आगे बढ़ते रहें तरक्की करते रहें यही इस स्वर से प्रातना है हमारी. तो हो गई है सुभा की सुरवात, आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, और सुभा की सुरवात हो रही है, खाना बनाने के साथ, तो सुभा की जितने भी काम थे वो तो हो गए है, नहा कर हम आ भी गए है, सब लोगों ने चाय भी पी लिये, उसके बाद हम लग गए है, खाना बनाने में, और आज खाने में बन रही है कुंदरू की सबजी, और कुछ दिन पहले हमने भरवा कुंदरू बनाई थी, तो आज मन्था काट के बनाने का, और काट कर कुंदरू की सबजी बनाऊना तो बहुत ही स्वाधिष्ट बनती है, तो यहाँ पर हम सबजी बना लेते हैं, और यह सबजी थोड़ी दिर पकानी पड़ती है, ज्यादा दिर चलानी पड़ती है, तो बीच-बीच में चलाते जा रहे वाली कुंद्रू भी अच्छी लगती है आप लोगों के यहां पता नहीं क्या कहा जाता है लेकिन हमारे यहां इस सब्जी को तो कुंद्रूर ही बोला जाता है अप и हैं और सब लोग चले गएये कोस्ति आप आम देखने के लिए कि अभि ज्यादा आम तो नहीं रहे गए हैं आठ से दस आम रोज मिल जाते हैं सुबह वह भी देशी वाले जो होते हैं वह बाकि जो दसेहरी आम थे वह तो खतम हो चुके हैं तो अभी गई है चारूबी साथ में तो लेकर आएंगी और यह देखें लेकर आच चुकी हैं आम तो ही दिखा रही थी कि आज इतने नाम मिले हैं और इधर जो है प्याज को रालू को जो है फैला की रग दिया गया है जब सब्जी आती है तो फैला की रग दो वरना इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही ना कि बहुत ज़्यादा खराब होने लगती है आलू और यहां पर बिस्किट लिकर आएं तो वही खा बिस्किट तु नहीं कहाती है उनकी आदद बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है केवल बीच की क्रीम खाती है निकाल के बाकि सारे बिस्किट वैसे ही डाल देती है तो यहां पर हमारा खाना बन चुका है तो इनके लिए लगा दिया है तो वही बिट्या रानी तहीं और किसी के साथ खाएं या ना खाएं लेकिन जब इनके पापा खाना खाने बैठते हैं तो उनके साथ जरूर खाती हैं ये इनकी आदत है तो दोस्तों पांच बज गए हैं अभी तो हमारे काम खतम ही हुए है फिर से हम करने जा रहे हैं अपनी रसोई की सजावत कुछ करेंगे जलके उच क्या बहुत कुछ करना है कि भी समान पूरत सिट करना है और अभी तहीं जब अशी खा रहे हैं खाना कुछ ने लेकर आई है ना चावर लेकर आई ना मग लेकर आई है इनको यह चलते हैं लेकिन दाल खाएंगी नहीं क्यों दाल नहीं खाती हो है तो चलिए चलते हैं उपर क्योंकि बहुत ज़दा गर्मी है इतनी ज़दा गर्मी है कि थोड़ी दिर खड़ रहा है तो उपर चलते हैं साय धावा च तो इस समय पसुओं ने बहुत ज़दा परेसान करके रखा है और यहां वर हम लोग चल रहे हैं च्छत पर और आज अच्छी बात यह है कि गर्मी तो बहुत ज़ादा है भीसड गर्मी कह सकते हैं जिसको भैंकर वाली गर्मी लेकिन हलकी सी बदली अभी आई है दिखी है पत क्यादा पर न परता है थे पानी कारने के लिए कुh होना चाहिए और दूद की बोतल और खिलने कुछ केलने के लिए तो इतना सारा सामान हं लेकर आते हैं और उसके बाद हम लग गए हैं चाट में डीजाइन बनाने के लिए तो जैसे भी आ रही थी वैसे काट रहे थे और यह चार्ट मोटे होते हैं तो कैंची से इतनी जल्दी कटते भी नहीं है तो बहुत जादा दिक्कत आ रही थी तो यहां पर जैसे मन चाह रहे थे वैसे डिजाइन काट रहे थे वैसे जादा अच्छी हमको काटनी नहीं आती है और जब समय होता है तब सब्चिश करने में भी मन लगता है ऐसे तो होता है जल्दी से हमारे काम हो जाएं क्योंकि साम हुई जा रही है तो जल्दी जल्दी में सारे काम होते हैं और फुर्सत मिलती है तो अराम से बैठ करें चाहें जैसी मन चाहें दोस्तों हमारे सारे चार्ट जो है कट चुके हैं जैसी आई वैसी रिजाइन काट भी जब हमको अच्छी काटने आती नहीं पोन नहीं देखो और यहाँ पर हमने इतने सारे चाट जो है काट लिए हैं तो इनको बिछा देते हैं और समान हमारा सब साफ रखा हुआ कि सारी चीजों को फिर से उतार कर रख दिया है नीचे और पेपर बिछा दिया है उसके बास सारे बड़तन को जितने भी डिब्बे वगएरा है सब लगा देंगे ज़्यादा समान तो उपर नहीं रहता है क्योंकि जब खाना लगातार बनता है तब तो सारा समान उपर आता है तो फिर नीचे चल आता है और अभी हम क्या करेंगे कि उपर का समान उपर रहेगा और नीचे का समान नीचे रहेगा। कि इतने जरों से कहाना नहीं वन आ तो समान में अस्तवस्त हो गया है और जो खना बनाने का समान है वह अभी में दिगों में भड़ना पड़ेगा तो ग्यासे समर्मिय शेट कर दिया है और देखकर बताईगा कमेंट करेगा कि कैसा की थे हमारा लग रहा है और समाने थोड़ी कम है लेकिन जैसे जैसे खाना बनाएंगे उपर वैसे वैसे समाने भी भटके जाएंगे तो चलिए अब अपनी रसोई में कुछ डिजाइन बना लेते हैं अपनी रसोई को थोड़ा सा नया लुक देते हैं यहां पर यह बेल बनाई है और इसका एक फूल यहां पर भी बना लेते हैं तो इसको फिर कलर कर देंगे तो अच्छा लगेगा देखने में तो चलिए बनाते हैं तो पेंसिल से बनाने में ही होता है कि जब आप पेंट करते हो तो इधर उधर नहीं होता है बढ़िया वैसे ही बन जाता है तो यहां प बनीे में भी हो जाता है तो यहां पर जैसे समझ में आ रहा था वैसे डिजैन बनाते जा रहे थे और यह तो अपने उपर है अब जब चाहा है जैसी मन चाहे डिजैन बना सकते हैं फिर पुताई कर सकते हैं फिर बना सकते more यह देखिए ऐसे बनाई है डिजाइन फूल बना दिये हैं तीन और बीच में थोड़ी सी चोटी-चोटी सी बेल बना दिये हैं और यह कटोरी ने बड़ा साथ दिया हमारा जब हम उपर डिजाइन बना रहे थे ना तो लाइने बराबर नहीं आ रही थी तब हमने कटोरी का इस्तिमाल किया है ले पूरा पूरी एक डिपी आ गई है लाल कलर की उसी से डिजाइन बनाते हैं और यह ब्रस घर पर बनाई है और हमारी एक बहन का कल कमेंट आया था कि वाले वीडियो में लिपाइप उताई में कि आप अपनी बहन की नकल क्यों करती हैं उन्होंने जब हमने अपने चैनल किया था निबाय ही दिखाई थी अपने किचेन िकिती निवामो के रहते हैं। और ये करना हमको अच्छा भी लगता है लिपाई पुताई करना और नकल करने से कुछ नहीं होता है मेहनत लगती है मेहनत करनी पड़ती है तब जाकर आपके काम होते हैं कोई भी काम हो घर के काम हो बाहर के काम हो हर काम मेहनत लगती है और सबकी लाइफस्टाइल अलग दोस्तों लाल कलर से हमें फून तो बना दिये हैं अब जो ये बेल है इसको हरे कलर से करेंगे और थोड़ा जल्दी करेंगे कि ये बेकिये साम होने वाली है तो थोड़ा जल्दी करते हैं और हाँ ये हो सकता है कि तुरंत वीडियो जा रहे हैं पहले उनके गए अब हमारे जा रहे हैं तो आपको देखकर लगता हो लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है अगर बारिस ने इतना ज़्यादा बरबाद ना किया होता तो हम अपनी किचिन इतनी अच्छी बना भी नहीं पातें क्योंकि फिर यही रहता है कि चुले की लिपाई कर लो पुताई कर दो हो गया लेकिन अभी पूरी तरह से बरबाद हो गई थी तो इसको बनाना भी था तो थोड़ा सा और सजा दिया है तो देखने में अच्छा लगेगा क्योंकि रोज रोज तो इतना समय मिलता नहीं है क और ये पॉदे हमने इन से मंगाये थे फूल के पूदे हैं दो-tीन तरह पूदे और इन में फूर लगेगे तब आप लोगों को दिखाएंगे अभी तो पूदे लगा दे रहा है इसमें पानी डालदेंगे और ये हमने मंगाए अपने जुगार से हम सोच रहे थे अगर अभी लगा देंगे तो नौरात्र तक न अच्छे से लगने लगेंगे फूल बढ़े-बढ़े हो जाएंगे तो देखने भी अच्छा लगेगा और घर में जब फूल होते हैं तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं होती है आराम से पूजा कर सकते हैं तो यहाँ पर जो हैं अपने काम पर और यह कटोरी से हमने डिजाइन बनाई तो हमको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा बिल्कुल भी इदर उधर नहीं हुआ आराम से हो गया है तो एक कटोरी की सायता से ही हमने कितनी अच्छी डिजाइन बना दी है तो यहाँ पर पूरी डिजाइन हो आने में अधर यह दिवार जो भी कंप्लीट हो गई है लेकिन अधिरा हो गया था और यहीं से आज का काम समात कर रहे हैं अगर जो कल समय मिलेगा तो कल बना देगी नहीं तो भी ऐसी पड़ा रहेगा तो आप लोग कमेंट में बताईएगा कि रिजाइन कैसी लेगी है और चलते ही नीचे चारू चली गई है काफी दर से बैठी थी चलिए चाना बनाने के त्यारी करते ही और आस तो बहुत ही जड़ा गर्मी हो रही है तिनी गर्मी हो रही है कि क्या बता है और जब तक छत पढ़े तो ठीक था क्योंकि हवा चल रही थी तो अच्छा लग रहा थ लेकिन नीचे आये हैं तो वहुआ ज़्याधा गर्मी लग रही है तो खाना भना लेते है उसके बाद जो है उपर ही चलेंगे और वैसे भी हम लोग उपर ही लेटते हैं और नीचे तो परदास ही नहीं हो रहा है और यह उमस वाली गर्मी है तो चलिए खाना बना लेते हैं कि सारा समार उपर ही रह गया था ट्राइबोड वगरा सब ये उठा कर लाएं अभी और हम सोच रहे थे कितनी जल्दी खाना बना ले क्योंकि देर हो जाती है तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता ना कि खाना बनाने में देर हो गई है और खाने में बनेगी सबजी रोटी आलू तरोई की सबजी बनेगी तो सबजी जो है नरजी ने काट दी है उसके बाद हम बना लेते हैं जटपट से क्योंकि उसके बाद भी काम करना होता है वीडियो का भी करना होता है बिटिया को भी देखना होता है और घर के जो काम होते ह तो वो होते भी हैं तो दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो यही पर करते हैं समाप्त मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले वीडियो में अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जदा से ज़्यादा से शेयर कीजिए आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार